हेलो भाई लोगो मैं हूँ आज अपने गाउं में और यह देख रहे हैं बल्कुल ग्रिनरी यह हमारे गाउं की जस्ट के लिगे पौदे की पीछे मेरा घर है आपको दिखाऊं यह देख सकते हैं यहां पर मुर्गी बक्री इस सब चीजे होती है और मैं जिब गाहूं आया हूं तो मैं देखता हूं कि यहां पर क्या क्या खेती हो रही है यह जो बोल देख रहे हैं आप खुश्यानी के पौदे हैं अरे मिर्च इससी भी लाल मिर्ची भी होती है ठीक है और हमारा पॉली हाउस आये पॉली हाउस में देखता हूं क्या क्या लगा है जब मैं घर था लॉकड फिर भी इसमें कुछ जरूर हुआ यह देखे टमाट्र यह बेगन का पोदा है और यह सिमला मिर्च है लंबी वाली पतानी कौन सी है कि यहीं सिम्मला मिर्च है दिलेकर ताज भरा यह भी कुछ ऐसी सिम्मला मिर्च टाइप क्या है कि यह टामाटर है यह पक जाएंगे तो अच्छा लगए टामाटर कि यह लाल मिर्च आप यह मूली है मम्मी ने हरेक्ट दो या दिए यह जी को कि अच्छे से समझने वाली बात होदे या राप हो रहा है लोकी बड़े चल्दी हो रहा है अध्य दर्वाज खोल गाओं सम्हां विलेज का व्याओं ने दिखाओंसे हैं और अ साम का टाइम होने वाला सामने सान कि अ और इस पीछे हमारा गाओं 60 को अधिसोगी डिखाऊ ये सबसे पहला हमारा है है तो यह मेरा गाओं का भी है भी मिर्म का भूर दखा है щड़क करणボ els जुल सक भ करते माधं सब और उपर हमारे जुल दिख रहे हैं वहाँ पर आप देख रहे हैं जहां पर हम किर्केट खेलने जाते थे यह जो सड़क आ रही है इस सीधर हमारे घर तक आ रही है और इन पर हमने सीमी मगर लगाई है सीमी जिदे को जाड के मूठे हैं ये गोरू के लिए ये भीमल का पेड़ है जो तरखंड में फेमेस है इसको बोलते है भीमल गाय के लिए एक बक्री के लिए काफी फेमस पाना जाता और ये हमारा पुराना पॉली हाउस इसमें प्लास्टिक नहीं अब ठीक करके खाना ये सब नेचुरल चीजें देना काफी अच्छा लगता है और ये जो है ये मक्य के पेड़ हैं जिसको हम पाड़ी भासमा काक्नी बोलते हैं ये भी रेडिय होने वाला है जल्दी अब सीजियन है जून जुलाई का बरसात का तो काफी गिरिनरी रहती है इस है कि फिर किसी ऐसी टेक्निकल वीडियो में गाओं के ब्लॉग वाले में थैंक सब्सक्राइब थैंक्यू सब्सक्राइब